नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq education platform में। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पे चर्चा करने वाले हैं, वो है Parliamentary Privileges की। आर्टिकल 105, आर्टिकल 194 कॉन्स्टिट्यूशन का आपने बार बार पढ़ा होगा, वो डिफाइन करता है Parliamentary Privileges. लेकिन अगर हम उस कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 105 को देखेंगे या 194 को देखेंगे तो वहां पे कुछ भी प्रिविलेजेस बोल के, मतलब एग्जैक्टली क्या प्रिविलेजेस होती हैं, क्या नहीं होती हैं, क्या होना चाहिए, सब डेफिनेशन जो है वो मिसिंग है। तो इस वीडियो में आज हम जानेंगे एग्जैक्टली कि क्या वो सही समय आ गया है कि इन Parliamentary Privileges को डिफाइन किया जाए। ओवर the time हमने देखा है कि 71 ईयर्स, 72 ईयर्स जो कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री रही है उसमें सुप्रीम कोर्ट या वेरियस कोर्ट्स जो हैं वो समय समय पे इन Parliamentary Privileges को बताते आए हैं। कभी भी कुछ क्लैरिटी नहीं रहती है, जैसे court to court, case to case जो है जजमेंट बदलता रहा है और Parliamentary Privileges क्या होती हैं ये टाइम टू टाइम जो है चेंज होती रही हैं। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि एक एग्जॉस्टिव लिस्ट दीजिए Parliamentary Privileges की, तो वो मिसिंग है। ऐसा देश में कोई लॉ नहीं है जो इन प्रिविलेजेस की बात करता हो और ऐसा कहीं भी प्रावधान नहीं है कि क्या प्रिविलेजेस में काउंट होगा और क्या नहीं होगा। तो इसी विषय पे चर्चा करेंगे। इससे पहले समझ लेते हैं राजस्थान जुडिशरी कोर्सेज के बारे में या बाकी अन्य जुडिशियल कोर्सेज के बारे में। ये सब कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, Prelims और Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए ये कोर्सेज डिजाइन किए गए हैं। आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक के थ्रू उनको एक्सेस करना है, studyiq से आपको कनेक्टेड रहना है। मुझे आपको फॉलो करना है at the rate Kapil life पे टेलीग्राम, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। साथ ही साथ मुझे आप टेली ट्विटर हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं, सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली Parliamentary Privileges होती क्या है। आर्टिकल 105 का एक बेयर रीडिंग करते हैं, क्लैरिटी आ जाएगी। Power, privileges etcetera of the house of parliament and of the members and committees thereof. ये बात करता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की, लोकसभा के, राज्यसभा के, पार्लियामेंट की। अब यहाँ पे ये कहता है कि जैसे भी प्रोविजन रहेंगे इस कॉन्स्टिट्यूशन के, रूल्स रहेंगे, कुछ स्टैंडिंग ऑर्डर्स रहेंगे प्रोसीजर चलाने के, ठीक है। यहाँ पे फ्रीडम होगी ऑफ स्पीच इन पार्लियामेंट। यानी अगर हम बात करें hundred clause five, hundred zero five clause one की, तो वो बात करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच की। किसके स्पीच की? ऑब्वियसली बात है पार्लियामेंटेरियंस की। इसको जरा गहराई से समझिए। पार्लियामेंट का काम क्या होता है? पार्लियामेंट का काम होता है डेलिब्रेशन। पार्लियामेंटेरियंस का काम क्या होता है? वाद विवाद करना, चर्चा करना, परिचर्चा करना, उससे लॉ को बनाना। अब ऐसी चर्चा परिचर्चा में कहीं किसी पार्लियामेंट से ऐसी भूल चूक ना हो जाए कि वो कुछ ऐसे शब्द बोल दे जो किसी और के लिए डिफेमेशन या किसी और के लिए वो डिफेमेटरी बन जाए। तो ऐसा ही प्रोटेक्शन हमारे पार्लियामेंटेरियंस को आर्टिकल 105 क्लॉज 1 में दिया गया। वो अपने पार्लियामेंट का काम ठीक से कर सके, बिना किसी हिंड्रेंस के कर सके, इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने ब्रिटिश पार्लियामेंट से, या कह सकते हैं कि ब्रिटिश राज्य व्यवस्था से, ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम से इस लॉ को डिराइव किया।
साथ ही साथ ये भी कहा गया हंड्रेड फाइव क्लॉज टू में कि कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो लायबल नहीं होगा किसी भी प्रोसीडिंग का इन एनी कोर्ट अपने किसी भी वोट के लिए। मतलब वो लोकसभा में वोटिंग होती है तो कोई भी वोट देता है, राज्यसभा में कोई भी वोट देता है, तो उसके उस वोट को कॉल्ड अपॉन नहीं किया जाएगा, उसकी उस स्पीच को कॉल्ड अपॉन नहीं किया जाएगा, उसकी किसी भी स्पीच के पब्लिकेशन के लिए, लेटेस्ट से उसने कोई भी स्पीच दे दी और वो न्यूज़पेपर में पब्लिश हो जाती है तो उसके लिए वो लायबल हाँ नहीं ठहराया जाएगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि जितनी भी पा, पावर है, प्रिविलेज, इम्यूनिटीज है हर हाउस की, वो समय समय पे डिफाइन की जाएंगी, उसके लिए एक लॉ लाया जाएगा। जब तक लॉ नहीं आता है तब तक पार्लियामेंट जो है वो अपने अकॉर्डिंग इसको चला सकती है। तो एक जगह से आप देखें हंड्रेड फाइव क्लॉज थ्री में ये भी कहा गया था कि एक ट्रांजिशन का टाइम है, अभी हमारे पास समय नहीं है, अभी आप इसी को लॉ मान लो। पार्लियामेंट को ये बात कह दी गई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा कि समय आने पर एक लॉ ले आइएगा और मैटर को रिजॉल्व कर दीजिएगा। अब ये जो आर्टिकल वन टू थ्री मतलब वन जीरो फाइव का वन टू थ्री है, ये अप्लाई होगा उन पर्सन्स पे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं और उनके फ्रीडम ऑफ स्पीच पे। इसी तरह से इसी का एकदम डिट्टो हुबहू लिखा गया आर्टिकल 194। सब कुछ सिमिलर है, जितना हमने पढ़ा सब कुछ सिमिलर है, बस यहाँ पे आप देखेंगे लेजिस्लेचर के बारे में है और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में, ठीक है, यानी ये बात करता है स्टेट लेजिस्लेचर्स की। सिमिलरली 194 जो है वो स्टेट लेजिस्लेचर के लिए लिखा गया। थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं, हिस्टोरिकल इंटरप्रिटेशन करते हैं, चीजें थोड़ी और क्लियर हो जाएंगी। अब जब ये आर्टिकल्स डिजाइन किए जा रहे थे तो अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर और साथ ही साथ बी आर अंबेडकर, ये दो ऐसे मेंबर्स थे जिनको था कि हमें कुछ ऐसे प्रिविलेजेस देने जरूरी हैं। तो उन्होंने कहा ये प्रिविलेजेस अभी एक काम करते हैं, ये हम ब्रिटिश प्रैक्टिस पे डिजाइन कर देते हैं और एक आर्टिकल इंसर्ट कर देते हैं। ओवर द टाइम, जब अभी तो समय नहीं है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कहा देखो अभी हमारे पास समय नहीं है कि हम एक लंबी लिस्ट फेरिस्त जो है तैयार करें इन प्रिविलेजेस और इम्यूनिटीज की, समय समय पे जैसे पार्लियामेंट को लगेगा वो एक लॉ लाके इनको कोडिफाई कर देंगे। तो याद रखिएगा कभी क्वेश्चन आ जाए कि क्या parliamentary privileges कोडिफाइड हैं, देखो प्रिविलेजेस कोडिफाइड नहीं है, प्रिविलेजेस का मेंशन जरूर है आपके कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन कोई अलग से लॉ ये नहीं बताता कि क्या प्रिविलेज immunity होगी और क्या प्रिविलेज immunity नहीं होगी। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत बार इसका मिसयूज किया गया है। जैसे कि अगर कोई भी, आप कहें कोई भी जर्नलिस्ट है, उसने किसी पार्लियामेंटेरियन के लिए कुछ पब्लिश कर दिया, उसके कंडक्ट पे पब्लिश कर दिया, तो बहुत बार उन जर्नलिस्ट को इन प्रिविलेजेस में समन कर लिया जाता है पार्लियामेंट में। इस तरह से हमने कर्नाटका असेंबली का केस देखा, हमने उड़ीसा असेंबली का भी केस देखा जहां पे एक जर्नलिस्ट ने एक पार्लियामेंट की इमेज बनाई थी, ठीक है, एक, एक कार्टून बनाया था कार्टूनिस्ट ने, और उसमें पार्लियामेंट को उसने एक, एक, एक ट्रैश में फ्लश करते हुए दिखाया, ठीक है, कुछ ऐसा ही वो कार्टून था। तो वहां पे उस, उस कार्टूनिस्ट को उसी समय कॉल कर लिया गया था लेजिस्लेटिव असेंबली में, और वहां पे उसने अपॉलोजी ड्रॉ की और बोला कि मैं आगे से ऐसा कुछ नहीं करूंगा। तो ये जो privileges और इम्यूनिटीज हैं, कहा जाता है ये यूज कम और मिसयूज ज्यादा होती है, इसलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने कहा था कि देखो फ्यूचर लेजिस्लेचर्स का काम है कि वो इसको डिटरमाइन करें और अभी हम इसको टेम्परेरी मेजर की तरह यहाँ पे रख रहे हैं, अपने कॉन्स्टिट्यूशन में रख रहे हैं, और जैसे ही पार्लियामेंट को समय मिले 1950 के बाद वो इसको डिफाइन करते। इकहत्तर साल हो गए अभी तक इन्हें डिफाइन नहीं किया गया। ओवर the time इन्हें प्रैक्टिस से जरूर डिफाइन किया गया, जैसे कि कलेक्टिव और इंडिविजुअल Privileges दो पार्ट में इसको डिफाइन कर दिया गया है। मतलब ये लिखा कहीं नहीं है, ये समय समय पे चर्चा के अनुसार, स्पीकर की स्पीचेस के अनुसार या फिर कोर्ट्स के अनुसार हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं। जैसे right to publish its report है, अगर कोई भी पार्लियामेंटेरियन कुछ भी कह देते हैं, ठीक है, उस रिपोर्ट में उनकी <clears throat> statement publish हो जाता है तो उनको कहीं पे भी चैलेंज नहीं किया जाएगा। स्ट्रेंजर्स को आप पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग से बाहर रख सकते हैं। सीक्रेट सिटिंग्स होती है, इंपॉर्टेंट होती है सीक्रेट सिटिंग, जो पार्लियामेंट या लोकसभा जो है वो समय समय पे कराती है, ठीक है, पार्लियामेंट या लेजिस्लेटिव असेंबली जो समय समय पे कराती है। अभी तक देश में सिवाय छत्तीसगढ़ में एक बार हुई थी। अब ये सीक्रेट सिटिंग के लिए आपको बाहर निकाल सकते हैं। लेटेस्ट से आप विजिटर हैं, आपके पास पास है आज पार्लियामेंट हाउस विजिट करने का, आज सेशन है, लेकिन आपको बाहर रखा जा सकता है। मेंबर्स को पनिश किया जा सकता है ब्रीच के लिए, ठीक है। इंक्वायरी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट की जा सकती है, इंस्टीट्यूट की जा सकती है। तो ये कुछ कलेक्टिव Privileges हैं जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस को मिलती है। इसके अलावा इनको कुछ इंडिविजुअल Privileges भी मिलती हैं अरेस्ट के दौर को लेके, ठीक है। अब जो मेंबर्स हैं उनको अरेस्ट नहीं किया जाएगा कि पार्लियामेंट सेशन के समय पे, और 40 दिन पार्लियामेंट सेशन होने से पहले और 40 दिन पार्लियामेंट सेशन खत्म होने के बाद। अगर ये जो प्रिविलेज है ये सिर्फ और सिर्फ सिविल केसेस में अवेलेबल है, याद रखिएगा, ये क्रिमिनल केसेस में या प्रिवेंटिव डिटेंशन केसेस में अवेलेबल नहीं है। लेकिन बहुत सारे पार्लियामेंटेरियंस इस प्रिविलेज को की डिमांड कर लेते हैं क्रिमिनल केसेस में। अभी हम जिस केस की बात करने जा रहे हैं उसमें भी यही हुआ था। अब इस तरह से फ्रीडम ऑफ स्पीच है इनके पास, ये किसी भी प्रोसीडिंग के लिए लाइबल नहीं होंगे, कोई भी डिफेमेशन का केस इन पे नहीं फाइल किया जाएगा, ज्यूरी सर्विस से एग्जेम्प्टेड रहेंगे, इन्हें किसी जज के सामने पार्लियामेंट हुए में हुए काम के लिए जो है वो प्रेजेंट नहीं होना पड़ेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम हमेशा आई है कि इन Parliamentary Privileges के मिसयूज को जज कौन करेगा। जैसे मैंने आपको बताया ना, क्योंकि कहीं मेंशन नहीं है, तो जहां कुछ मेंशन नहीं होता वहां पे एक बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं आर्बिट्रेरीनेस की गुंजाइश होती है। तो ये Parliamentary Privileges क्या होता है, पार्लियामेंटेरियंस अपने ही बेनिफिट के लिए यूज कर लेते हैं। जो बात उन्हें अच्छी नहीं लगती वो Parliamentary Privilege में आ जाती है, जो जर्नलिस्ट की रिपोर्ट उन्हें समझ नहीं आती वो Parliamentary Privilege में उसको कॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे बार बार सवाल उठता है, 2019 में भी आप देखेंगे एजी नूरानी साहब ने लिखा था एक आर्टिकल, काफी फेमस लॉयर है, कि कौन इन्हें जज करेगा, इनके मिसयूज को कौन जज करेगा। तो ये एक बड़ी बात हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट का क्या स्टैंड रहा है ये भी एक बार देख लेते हैं। अभी हाल ही में state of Kerala versus K Ajith 2021 में केस आया, अगस्त का केस है। अब यहाँ पे क्या हुआ, एक लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर थे, उनके अगेंस्ट प्रोसिक्यूशन आया क्रिमिनल एक्ट्स के चलते।
अब उस क्रिमिनल एक्ट्स के चलते उन्होंने immunity डिमांड की कि भाई मुझे तो immunity है, 194 में आप मुझे अरेस्ट नहीं कर सकते। यहाँ पे कोर्ट का क्या कहना था, कोर्ट कहते हैं कि जो एग्जेम्पशंस हैं क्रिमिनल लॉ से, ये बेसिकली ट्रस्ट जो है बिट्रे कर देगा जो जितने भी लोग हैं जिन्होंने, जो वोटर्स हैं जिन्होंने इलेक्ट करके इनको भेजा है, ठीक है। तो यानी कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो ट्रस्ट है वो बिट्रे कर देगा। इसलिए हम यहाँ पे एक बात क्लियर कर दें कि 105 और 194 जो है वो क्रिमिनल केसेस में अवेलेबल नहीं है। आप एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, सिटीजन्स के के इंटरेस्ट को आप रिप्रेजेंट करते हैं, तो आप ड्यूटी बाउंड हैं कि आप उनके ग्रीवांसेस को सुने। तो आपको हम जरूर प्रोटेक्शन देते अरेस्ट से अगर आपका जो मैटर है वो सिविल इन नेचर होता या पार्लियामेंट के काम को लेके होता, ठीक है। अब आपको जो अरेस्ट किया जा रहा है वो आपको अपने पर्सनल रीजन से अरेस्ट किया जा रहा है, आपको क्रिमिनल किसी ऑफेंस में अरेस्ट किया जा रहा है। जैसे आपको आपने देखा होगा जो पार्लियामेंटेरियन थे पी चिदम्बरम, उनको अरेस्ट किया गया था, सेशन उस समय चल रहा था, तो क्यों वो उस अरेस्ट का पार्लियामेंट के सेशन से या पार्लियामेंट में हुए काम से कोई लेना देना नहीं था, वो उनका एक पर्सनल करप्शन का केस था, वो बिल्कुल डिस्टिंक्ट था। इनफैक्ट आप देखेंगे पीवी नरसिम्हा राव के केस में तो कोर्ट ने उल्टा ही बोला था, पीवी नरसिम्हा राव का केस आया था उसमें कोर्ट ने उनको उनको अरेस्ट करने से मना कर दिया था, उनको immunity प्रोवाइड कर दी थी। तो यही एक बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है कि कोर्ट केस टू केस चीजें बदलता रहता है, इसलिए बार बार डिफाइन डिफाइन करने की बात होती है, बार बार डिमांड आती है कि do we need a proper code of parliamentary privileges और do we need the codification of parliamentary privileges. इसी पे हम चर्चा कर रहे हैं कि कोडिफिकेशन जो है नेसेसरी है। तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि देखो healthy debate, free and fair debate होना, ठीक है, आर्टिकल 19 के दायरे में डिबेट होना, फ्रीडम ऑफ स्पीच के दायरे में डिबेट होना, ये नेसेसरी कंपोनेंट है। लेकिन हाँ, ये प्रिविलेज प्रोविजन को आप किसी क्रिमिनल मैटर में यूज करो, ये हम अलाउ नहीं करेंगे। इसलिए बार बार होता है कि आप इसको यूज करते हैं अगर फ्रीडम ऑफ स्पीच में, हम इसको आपका बेनिफिट देंगे। आप वेंडलिज्म, असॉल्ट के केस में इसको यूज कर रहे हैं तो हम नहीं देंगे। आप डिबेट के केस में यूज कर रहे हैं तो हम आपको immunity किसी पार्लियामेंटेरियन को दे देंगे, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि इन पर्सन ये जो इम्यूनिटीज हैं मिल जाएंगी आपको, लेकिन ये इम्यूनिटीज और प्रिविलेजेस मिलेंगी पार्लियामेंट के फंक्शन को चलाने में। देखो आइडिया इनको लिखने से पहले बस यही था, और ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी यही आइडिया है आज भी कि ब्रिटिश की पार्लियामेंट का जो काम है वो इन्फ्रिंज ना हो, वो हैम्पर ना हो, इसलिए आप इनको ये प्रिविलेजेस दे के रखिए। अब इन प्रिविलेजेस के गार्ब में ये कुछ पर्सनल इश्यूज क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ पे प्रिविलेजेस इनको नहीं मिलनी चाहिए। अब बार बार आता है कि अभी तक कोई लॉ नहीं है, हम सिर्फ और सिर्फ कन्वेंशंस पे चल रहे हैं, तो इसलिए अब बार बार आपसे पूछा जाए तो आप भी यही कहेंगे कि लॉ होना नेसेसरी है। अच्छा, <clears throat> कई बार ये कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन में तो लिखा ही है, फिर लॉ की जरूरत क्या है, तो इस पे भी अलग अलग आप देखेंगे दो अलग अलग।
इंपॉर्टेंट ओपिनियंस आते हैं। अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन लॉ एक्सपर्ट्स की, तो हम बात करें एच एम सिरवाई की, उन्होंने अपनी किताब में लिखा भी है कि भाई ये एक कोई ट्रांजिशनरी पर्सपेक्टिव तो था नहीं, आर्टिकल 105, आर्टिकल 194, ये क्लियर कट privileges की बात करता है। सिमिलरली डी डी बसु ने अपनी किताब में लिखा है कि नहीं, ये एक ट्रांजिशनरी था। अगर आप बात करें उस समय कृष्णावती अय्यर की डिबेट का, बी आर अंबेडकर को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वहाँ पे उन लोगों ने यही कहा था कि देखो अभी हमारे पास समय नहीं है, हम आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194 लिख के रख देते हैं, आने वाले समय में पार्लियामेंट इसके लिए एक सेपरेट लॉ बना देगी और जिससे privileges और इम्यूनिटीज जो हैं वो गवर्न होंगी। तो एग्जैक्टली यही हम समिंग अप करेंगे कि इकहत्तर साल हो चुके हैं, इन Parliamentary Privileges का मिसयूज ज़्यादा हुआ है, यूज़ कम हुआ है, इसलिए बार बार ये डिमांड आती है पार्लियामेंट से कि आपको एक प्रॉपर कोड, एक प्रॉपर लॉ लेके आना पड़ेगा इन privileges का, जिसका नाम हो सकता है parliamentary practices and privileges and immunities code, कुछ भी आप रख सकते हैं। इस तरह का लॉ लाना नेसेसरी है। इनफैक्ट ये लॉ जो है एक सर एर्स्किन मे है, इनकी पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस करके फेमस किताब है, और ब्रिटिश की कुछ जजमेंट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट की इंडिया की कुछ जजमेंट्स हैं, जैसे कि हम बात करें केशव सिंह जजमेंट है, तो इस तरह की कुछ इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं, आप उनसे ड्रॉ कर सकते हैं और उस लॉ को प्रॉपर डिफाइन कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा नीड है इस लॉ के डिफाइन होने की, इस तरह के लॉ के देश में पास होने की, जिससे इन privileges का मिसयूज ना हो और जो डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग है जिसके लिए ये लॉ लाया गया था या जिसके लिए ये प्रोविजंस रखे गए थे वो इंश्योर हो। आशा करता हूँ टॉपिक आपको क्लियर हो गया। हमारे यूपीएससी एसएससी बैंक के कोर्सेज 50 प्लस 30% डिस्काउंट में मिल रहे हैं, इसको जल्दी परचेज कीजिए। मिलते हैं अगले ऐसे के सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.